हेलो गाइस, कैसे हो सारे? आई होप कि आप अच्छे होंगे। और मैं विक्रम, आज हम बात करेंगे सुर्खियों में रहे गांधी शांति पुरस्कार 2020। तो गाइस, हाल ही में गांधी शांति पुरस्कार 2020 की घोषणा हुई, तो बात करते हैं इसके डिटेल में गए। और यदि आप चैनल पर नए हो या पहली बार विजिट कर रहे हो तो चैनल को आप सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा और साथ ही में बेल आइकन प्रेस कर लीजिए ताकि कोई नई अपडेट आए तो आप उसे मिस न कर पाए। और साथ ही में आप चैनल यदि वीडियो को जो है पीडीएफ फॉर्मेट में लेना चाहते हो तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जो लिंक है वहाँ से जाकर आप पीडीएफ फॉर्मेट बिल्कुल फ्री ले सकते हैं। और बात करते हैं इसके गांधी शांति पुरस्कार के बारे में, तो ये हाल ही में जो है शेख मुजीब उर रहमान, जो कि बांग्लादेश के प्रथम राष्ट्रपति रहे, उन्हें दिया गया। तो बात करते हैं गांधी शांति पुरस्कार के बारे में, तो गांधी शांति पुरस्कार 2020 बंगबंधु शेख मुजीब उर रहमान को सम्मानित किया गया। तो गाइस, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट हमारे लिए और कई इंपॉर्टेंट क्वेश्चन निकल सकते हैं आज के वीडियो से। तो पहला इंपॉर्टेंट यहाँ से बन सकता है कि 2020 गांधी शांति पुरस्कार बंगबंधु शेख मुजीबुर रहमान को दिया गया। यह वार्षिक पुरस्कार व्यक्तियों और संस्थाओं को अहिंसा और अन्य गांधीवादी आदर्शों के माध्यम से राजनीतिक, सामाजिक और आर्थिक परिवर्तनों में योगदान हेतु दिया जाता है। इसमें एक करोड़ रुपए की नगद राशि, एक पट्टिका और एक प्रशस्त प्रशस्ति पत्र दिया जाता है। तो गाइस, इसकी जो राशि है एक करोड़ रुपए, ये भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन बनता है। और बात कर लेते हैं आगे डिटेल में, तो संस्कृति मंत्रालय ने 22 मार्च 2021 को गांधी शांति पुरस्कार का ऐलान किया। पिछले दो सालों के लिए गांधी शांति पुरस्कार की घोषणा कर दी गई। वर्ष 2020 के लिए गांधी शांति पुरस्कार बांग्लादेश के राष्ट्रपिता बंगबंधु शेख मुजीबुर रहमान को प्रदान किया गया। तो गाइस, एक इम्पोर्टेंट पॉइंट यहाँ से बनता है कि गांधी शांति पुरस्कार संस्कृति मंत्रालय द्वारा दिया जाता है और ये पिछले दो सालों के लिए दिया जाता है। हर दो साल में इसे दिया जाता है। इसकी राशि एक करोड़ रुपए है और संस्कृति मंत्रालय जो भारत सरकार के अधीन आता है तो उसे दिया गया। मंत्रालय ने बताया कि इस साल 2019 का गांधी शांति पुरस्कार भारत के साथ संबंध को मजबूत करने वाले खाड़ी क्षेत्र में शांति तथा अहिंसा को बढ़ावा देने के प्रयासों को मान्यता देने के लिए ओमान के दिवंगत सुल्तान काबूस बिन सैद अल सैद को प्रदान किया जा रहा है। तो गाइस, 2020 और 2019 के जो पुरस्कार हैं यहाँ पर से दिए गए। संस्कृति मंत्रालय ने सोमवार को गांधी शांति पुरस्कार का ऐलान किया। वर्ष 2020 के लिए गांधी शांति पुरस्कार बांग्लादेश के राष्ट्रपति राष्ट्रपिता बंगबंधु शेख मुजीबुर रहमान को प्रदान किया गया। वे बांग्लादेश के प्रथम राष्ट्रपति व बाद में प्रधानमंत्री भी रहे। 15 अगस्त 1975 में ढाका में उनकी हत्या कर दी गई थी। अब बात कर लेते हैं इनके चुने जाने के कारण के बारे में। एक आधिकारिक बयान के मुताबिक इस जूरी की 19 मार्च 2021 को हुई एक बैठक में उपयुक्त विचार विमर्श के बाद सर्वसम्मति से इस पुरस्कार के लिए तो बात कर लेते हैं चुने जाने का क्या कारण रहा। तो इस बैठक में उपयुक्त विचार विमर्श के बाद सर्वसम्मति से इस पुरस्कार के लिए बांग्लादेश के राष्ट्रपिता शेख मुजीबुर रहमान और ओमान के लंबे समय तक शासक रहे सुल्तान काबूस को चुने जाने का निर्णय लिया गया। अब बात कर लेते हैं प्रधानमंत्री ने गांधी शांति पुरस्कार के बारे में क्या कहा। तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने गांधी शांति पुरस्कार 2020 को हमारे उपमहाद्वीप के महानतम नेताओं में से एक बंगबंधु शेख मुजीबुर रहमान को दिया गया। साल 2020 में बंगबंधु की जन्म शताब्दी को चिन्हित किया गया। वे अपने लाखों प्रशंसकों के लिए अदम्य साहस और अथक संघर्ष के प्रतीक हैं। प्रधानमंत्री मोदी ने कहा कि गांधी शांति पुरस्कार 2019 के ओमान के सुल्तान स्वर्गीय कबूस बिन सईद अल सैद को सम्मानित किया जा रहा है और महामहिम के रूप में उल्लेखनीय करुणा के नेता के रूप में खड़े होने और क्षेत्र में शांति और समृद्धि को आगे बढ़ाने में उनकी योग्यता को मान्यता है। बात कर लेते हैं एक नज़र में गांधी शांति पुरस्कार के बारे में। तो गांधी शांति पुरस्कार वर्ष उन्नीस सौ पचानवे में महात्मा गांधी की 125वीं जयंती के उपलक्ष्य में भारत सरकार द्वारा इसे स्थापित किया गया। यह एक वार्षिक पुरस्कार है। यह पुरस्कार राष्ट्रीय नस्ल, भाषा, जाति, पंथ से परे सभी व्यक्तियों के लिए होता है। इस वार्षिक पुरस्कार व्यक्तिगत संस्थाओं को अहिंसा और अन्य गांधीवादी आदर्शों के माध्यम से राजनीतिक, सामाजिक और आर्थिक परिवर्तन में अनेक योगदान हेतु दिया जाता है। इसमें एक करोड़ रुपए की नगद राशि, एक पट्टिका और एक प्रशस्ति पत्र शामिल है। गांधी शांति पुरस्कार संबंधित जूरी की अध्यक्षता प्रधानमंत्री मोदी ने की और इसमें भारत के प्रधान न्यायाधीश एवं लोकसभा के सबसे बड़े विपक्षी दल के नेता जूरी के दो पदेन सदस्य होते हैं। तो गाइस ये हमारा इंपॉर्टेंट पॉइंट था आज का। तो I hope दोस्तों आपको वीडियो जो है पसंद आया होगा और आप चैनल को सब्सक्राइब करेंगे। मिलते हैं गाइस ऐसे ही लेटेस्ट नई वीडियोस के साथ।